हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो मैथ का बेसिक लेवल का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, कोई व्यक्ति एक महीने में पाँच हज़ार रुपये कमाता है तो छः वर्ष में कितना रुपये कमाएगा। देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए आपको यह पता करना है कि एक वर्ष में कितने महीना होता है। एक वर्ष में होता है बारह महीना। अब देखिए आपको सबसे पहले छः वर्ष को महीने के रूप में बदलना है तो आपको छः से बारह में गुना को करना है। बारह से गुना छः में करें तो यह हो जाएगा बहत्तर। यानी देखिए छः वर्ष में कितने महीने होंगे, वह हो जाएंगे बहत्तर महीने। अब देखिए एक महीना का कितना दिया हुआ है, वह देखिए पाँच हज़ार। आपको देखिए पाँच हज़ार में बहत्तर से गुना को करना है, यानी पाँच हज़ार को लिखेंगे यहाँ पर और बहत्तर को लिखेंगे यहाँ पर। देखिए दो से गुना पाँच में करें यह हो जाएगा दस का जीरो और एक हो जाएगा हासिल। सात से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा पैंतीस और एक था हासिल तो यह हो जाएगा छत्तीस। इसके अंत में देखिए तीन जीरो है तो यहाँ पर तीन जीरो लग जाएगा, यानी छः वर्ष में वह कितना कमाएगा। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, यानी वह व्यक्ति कमाएगा तीन लाख साठ हजार रुपये। देखिए एक तरीका यह है और आप इसी प्रश्न को एक और भी तरीका से हल कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर है एक महीना में कितना कमाता है, वह देखिए पाँच हज़ार रुपये। तो देखिए आपको सबसे पहले एक वर्ष का निकालना है। तो देखिए एक वर्ष का निकालने के लिए जो एक महीना में कमाता है इसमें आपको बारह से गुना को करना है, यानी बारह से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा साठ। इसके अंत में देखिए तीन जीरो है तो यहाँ पर तीन जीरो लग जाएगा, यानी एक वर्ष में वह कितना रुपए कमाएगा, वह कमाएगा साठ हज़ार रुपये। यहाँ पर देखिए छः वर्ष का निकालना है तो आपको देखिए साठ हज़ार में यहाँ पर आपको छः से गुना को करना है, जितना साल का निकालना होगा उतना से आपको गुना करना है। छः से गुना छः में करें तो यह हो जाएगा छत्तीस। इसके अंत में देखिए चार जीरो है तो यहाँ पर चार जीरो लग जाएगा। देखिए अगर आप इस तरीका से भी हल करते हैं तो भी आपका आंसर सेम आएगा, यानी देखिए यह है तीन लाख साठ हज़ार रुपये। तो आप लोग इसे अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, कोई व्यक्ति एक महीने में साढ़े चार हज़ार रुपये कमाता है तो तेईस दिन में कितना रुपये कमाएगा।
देखिए आपको सबसे पहले लिखना है एक महीने बराबर पैंतालीस सौ रुपये। देखिए आप इसी चीज़ को इस तरह से भी लिख सकते हैं। एक महीने में होते हैं तीस दिन, तीस दिन बराबर पैंतालीस सौ रुपये। देखिए इसको लिखने के बाद आपको सबसे पहले एक दिन का निकालना होगा। तो देखिए एक दिन का निकालने के लिए यहाँ पर जो तीस है इससे आपको पैंतालीस सौ में भाग को लगाना है, यानी पैंतालीस सौ को लिखेंगे ऊपर और हम लोग तीस को लिखेंगे इसके नीचे। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तीन से पैंतालीस को काटें यह कट जाएगा पंद्रह बार में। इसके अंत में देखिए जीरो है तो यहाँ पर जीरो लग जाएगा, यानी एक दिन में वह व्यक्ति कितना कमाएगा, वह कमाएगा डेढ़ सौ रुपये। अब देखिए यहाँ पर तेईस दिन का निकालना है तो आपको डेढ़ सौ से तेईस में गुना को करना है। तो चलिए अब हम लोग तेईस गुना डेढ़ सौ को करते हैं। देखिए तीन से गुना जीरो में करें, यहाँ पर होगा जीरो, तीन का पहाड़ा पाँच बार पढ़ें यह होगा पंद्रह का पाँच और एक हो जाएगा हासिल। तीन का पहाड़ा एक बार पढ़ें तो यह होगा तीन और एक था हासिल तो यह हो जाएगा चार। दो का पहाड़ा जीरो में पढ़ें तो यह होगा जीरो, दो का पहाड़ा पाँच बार पढ़ें यह होगा दस का जीरो और एक हो जाएगा हासिल। दो से पहाड़ा एक में पढ़ें यह हो जाएगा दो और एक था हासिल तो यह हो जाएगा तीन। अब आपको देखिए यहाँ पर सभी संख्याओं को आपस में जोड़ना है। यहाँ पर देखिए जीरो, यहाँ पर हो जाएगा पाँच, यहाँ पर देखिए चार है और यहाँ पर तीन, यानी वह व्यक्ति जो है तेईस दिन में कितना रुपए कमाएगा, वह कमाएगा तीन हजार चार सौ पचास रुपये। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे।